ShahRukhKhan की PathaanFilm की रिलीज की तारीख जैसे जैसे नजदीक आती जा रही है, बॉलीबुड का डर भी जाहिर होता जा रहा है। जो Pathaan बायकॉट करने वाली आम जनता को धमका रहा था, आज वो घिघिया रहा है, प्रायश्चित कर रहा है, माफी मांग रहा है।
प्रधानमंत्री जी से भी अगर आप ये कहे तो बहुत फर्क पड़ सकता है सर।
जिस योगी ने शाहरुख की तुलना हाफिज सईद से कर दी थी,
मुझे लगता है ShahRukhKhan की भाषा में और हाफिज सईद की भाषा में कोई अंतर नहीं है।
आज उसी योगी के सामने फिल्म इंडस्ट्री प्रायश्चित कर रहा है।
BoycottBollywood आपके कहने से ही ये रुक भी सकता है।
ये वही लोग हैं जो कभी बायकॉट हैशटैग का मजाक उड़ाते थे,
बॉयकॉट बॉयकॉट भी हम लोग हम लोग लेफ्ट आउट फील कर रहे हैं।
हाँ, मेरे को वही वर्कआउट होना है।
हम लोग को ना, हमें भी ट्विटर पे ट्रेंड होना, Boycottkashyap, boycott
लेकिन आज वो सहम रहे हैं। और इसकी वजह जानते हैं क्या है? क्योंकि इन लोगों ने यह समझ लिया था कि ये जो बॉलीबुड है ये तो एंटरटेनमेंट का माध्यम है, लेकिन ऐसा है नहीं। ये सिर्फ एंटरटेनमेंट का माध्यम नहीं है, बल्कि हमारी संस्कृति, हमारे समाज की एक अभिव्यक्ति है। और तकनीक के युग में जो बॉलीबुड जिस प्रकार से अपनी भावनाओं का इजहार करता है, ऐसे में संस्कृति को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ले जाने का एक सशक्त माध्यम बन चुका है। लेकिन हकीकत क्या? हकीकत यह है कि यहां पर संस्कृति की लड़ाई देखने को मिलती है। जो समाज की स्वीकृत संस्कृति है उससे परे एक अलग ही दुनिया बॉलीबुड के लोग चलाना चाहते हैं। और यही वजह है कि बायकॉट हैशटैग आज ट्रेंड कर रहा है। ये एक लड़ाई के रूप में सबके सामने आ चुकी है। और आज के इस वीडियो में उन्हीं पहलुओं को आपके सामने डिकोड करने की कोशिश करूंगा, जिसकी वजह से आज बॉलीबुड के लोग डर रहे हैं, सहम रहे हैं। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। बॉलीबुड के लोगों ने जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के सामने गुहार लगाई, उससे जुड़ी हुई कई खबरें मैंने पढ़ी, कई वीडियो देखे, लेकिन बहुत सारे एंगल छूट गए, किसी ने सच बताया नहीं। उससे वो कहानी, अ, Pathaan के ऊपर लेकर चले गए, फिर बायकॉट गैंग बता दिया। मतलब ऐसी ऐसी चीजें जो समाज में निश्चित रूप से सकारात्मकता न फैलाए, ऐसी चीजें। और जो सही खबर है ना, वो वाकई में अगर सच कहूं तो वो छूट गई। आज के इस वीडियो में इसी को मैं डिकोड करना चाहता हूं, ये आपके सामने प्रस्तुत करना चाहता हूं। और आप याद रखिए कि साल 2022 बॉलीवुड के लिए किसी भयानक सपने से कम नहीं था। और आप देखिए दो बड़ी फिल्में, amirkhan की लाल सिंह चड्ढा और रणबीर कपूर की ब्रह्मास्त्र, बुरी तरह से फ्लॉप हो गई। और ये किसकी वजह से हुआ? जो लोग BoycottBollywood का हैशटैग चला रहे थे उन्हीं लोगों की वजह से हुआ। और इस साल यानी 2023 में जो सबसे बड़ी फिल्म है Pathaan, वो भी इसी का शिकार हो रही है। और इसका एहसास खुद ShahRukhKhan को भी हो चुका था। इसीलिए उन्होंने जो कोलकाता में फिल्म फेस्टिवल का आयोजन हुआ उस, उसे जाहिर भी कर दिया था। और जाहिर करने के साथ-साथ मतलब अपना जो एक ईगो है ना, वो भी दिखा दिया था कि हम इस चुनौती से लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। आपको याद होंगे ये शब्द।
अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, मौसम बिगड़ने वाला है।
और जानते हैं इसका कारण भी उन्होंने बताया था, वो खुद जानते हैं। ऐसा नहीं है कि फिल्म इंडस्ट्री के लोग बड़े मासूम हैं, उन्हें पता नहीं है ये सब क्यों हो रहा है। उन्होंने ये बताया था कि हमारे समाज में फिल्मों के बारे में जो नैरेटिव बनता है वो सोशल मीडिया से बन रहा है, और सोशल मीडिया में जिस तरीके से चीजें चल रही हैं, जिस तरीके से फिल्मों के खिलाफ नैरेटिव बन रहा है, उसी से सारे लोग परेशान हैं। और ये बात उन्होंने खुद बताई थी।
The collective narrative of our times is shaped by social media, and contrary to the belief that the spread of social media will affect cinema negatively.
लेकिन ShahRukhKhan ने एक महीने पहले सोशल मीडिया से लड़ने की जो चुनौती स्वीकार की थी और सोचा था कि इसे अपने स्टारडम से खत्म कर देंगे। ShahRukhKhan में तो ये बातें पहले से रही हैं, ये तो मैंने आपको एक पुराने वीडियो में भी दिखाया कि जब शिवसेना में बाल ठाकरे जीवित थे तब उन्होंने सीधे उन्हीं को चुनौती दे दी थी। और film my name is Khan, आपको याद होगा, पूरी सरकार उनके पीछे लग गई थी कांग्रेस की और हिट करा लिया था। और उस समय भी, अभी एक महीने पहले की बात कह रहा हूं, कि ये बता रहे थे कि हम जिंदा हैं, हम लड़ेंगे, और मतलब तमाम तरीके की बातें जो मीडिया में सुर्खियां बनी थी, आप एक हिस्सा वो भी सुनिए।
दुनिया कुछ भी कर ले, मैं और आप लोग और जितने भी पॉजिटिव लोग हैं सब के सब जिंदा हैं।
लेकिन शायद ShahRukhKhan भूल गए कि ये मोदी योगी युग है, इतना आसान नहीं है। लोग उनके पीछे पूरी शिद्दत के साथ खड़े हैं, वो हर चुनौती को स्वीकार करना जानते हैं और ये भी जानते हैं कि कैसे निपटना है। और यही वजह है कि जैसे जैसे PathaanFilm की रिलीज की तारीख नजदीक आती जा रही है, जो ये बॉलीवुड का गैंग है ना, बायकॉट गैंग नहीं है, बायकॉट में तो लोग लगे हैं, ये जो बॉलीवुड का गैंग है उन्हें इसका दबाव दिखने लगा है। और अभी हाल ही में जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुंबई पहुंचे थे तो बॉलीवुड के बहुत सारे लोग वहां पहुंचे थे और वहां पर SunielSetty ने बैठक के दौरान इस बायकॉट हैशटैग जो बॉलीवुड का चल रहा है उसको बंद कराने की गुहार लगाई थी। अब ये पूरा बयान सुनिए आप।
थिएटर्स में बुलाना बहुत बहुत ज़रूरी है। ये एक हैशटैग जो चल रहा है, हैशटैग BoycottBollywood, आपके कहने से ही ये रुक भी सकता है।
और बॉलीवुड के ही लोगों की बात अगर करूं तो वो जानते हैं कि कुछ एक लोग गंदे हैं, ये वो भी मानने लगे और ये बात उन्होंने कहा भी है। लेकिन एक आध जो खराब लोग हैं उसी की वजह से पूरे बॉलीवुड की ये परसेप्शन बन गई थी, तो उन्होंने ये भी गुहार लगाई। अब देखिए SunielSetty के, की जो इमेज है, मैंने तो नहीं देखा कि कहीं कोई ऐसा है जो संस्कृति से टकराव को लेकर पैदा हुआ हो, मुझे तो नहीं दिखा, आप जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो SunielSetty को सामने किया गया और ये बताया गया, ये कहा गया, ये गुहार लगाई गई कि जो एकाध लोग गंदे हैं उसकी वजह से पूरी बॉलीवुड का, अ, ये सजा नहीं मिलनी चाहिए। सुनिए बयान आप।
अच्छा भी बहुत काम कर चुके हैं। हमारे बीच एक रॉटन एप्पल तो कहीं भी होता ही है, लेकिन उसमें हम सबको आप लोग नहीं गिन सकते कि हम सब ऐसे हैं, क्योंकि फिलहाल ऑडियंस के दिमाग में यही है कि बॉलीवुड यानी हिंदी सिनेमा यानी जगह अच्छी नहीं है।
और याद रखिए, SushantSinghrajput की मौत के बाद तो उसे हत्या भी कहा गया, उस पर जांच भी चल रही है, पता नहीं कब नतीजा आएगा, क्या आएगा। लेकिन amirkhan, ShahRukhKhan, करण जौहर और salmankhan के खिलाफ जो गुस्सा शुरू हुआ था, उसमें ये जो बॉलीवुड के रॉटन लो, लोग हैं ना, उन्हें अलग थलग कर दिया गया था। और ये पूरा का पूरा आप जो आंकड़ा देखेंगे ना, आपको पूरी कहानी समझ में आ जाएगी। आज बॉलीवुड अपने सबसे बुरे दौर में चल रहा है, जिससे आज बॉलीवुड के बाकी लोग भी सकते में हैं और SunielSetty जैसी इमेज के लोगों को सामने कर दिया गया है ताकि वो योगी से गुहार लगा सकें और माफी मांग सकें। और बात सिर्फ इतनी नहीं है, बल्कि फिल्म फेडरेशन जो है वो भी सरकार से अपील कर रहा है कि सोशल मीडिया पर इस ट्रेंड को बंद करने का प्रयास करना चाहिए। और ये क्यों हो रहा है? क्योंकि PathaanFilm की रिलीज की तारीख धीरे-धीरे नजदीक आती जा रही है। अब आप एंगल समझ रहे हैं, ये फिल्म Pathaan की रिलीज की तारीख नजदीक आ रही है और ये सारी चीजें सामने आ रही हैं। मतलब ये गैंग अब भी सक्रिय है। ये गैंग जानता है कि पहले धमकाओ, फिर माफी मांगो, फिर कुछ और करो, और पूरी की पूरी इंडस्ट्री लगी हुई है कि उसकी सजा हमको मत दीजिए। अरे भैया, वही तो चला रहा है पूरी इंडस्ट्री को। और बॉलीवुड को तो ये पता चल चुका है कि BoycottBollywood ट्रेंड का कारण उनके बीच में ही बैठे हुए कुछ लोग हैं जिनके खिलाफ सोशल मीडिया पर बवाल हो रहा है, जिसका खामियाजा पूरे उद्योग को उठाना पड़ रहा है। अच्छा, कुछ लोग ये भी बताते हैं कि ये जो बायकॉट हैशटैग करते हैं ना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये तो मैंने आपको एक वीडियो भी दिखा दिया जिसमें दो लोग मिलके कह रहे हैं कि अरे अपने को भी बाइकॉट करो, लेकिन फर्क पड़ रहा है। ये अच्छी बात है कि इन लोगों को फर्क पड़ रहा है और इसी की वजह से बॉलीवुड के बीच जो अंतर्विरोध है वो भी सामने आ रहा है। और निर्देशक राम गोपाल वर्मा ने तो करण जौहर को इस ट्रेंड का सबसे बड़ा कारण बता दिया। आप समझने की कोशिश कीजिए, जो लोग कहते हैं ना कि सिर्फ मुस्लिम होने के कारण ShahRukhKhan को टारगेट किया जाता है, ऐसा नहीं है। इसके तो सबसे बड़े कल्प्रिट के तौर पर करण जौहर भी शामिल हैं, आप देख लीजिए। और करण जौहर के खिलाफ सोशल मीडिया पर जबरदस्त गुस्सा दिख रहा है। करण जौहर की फिल्म जो है शमशेरा के फ्लॉप होने के बाद ShahRukhKhan की Pathaan, salmankhan की टाइगर 3, ये जो बाइकॉट ट्रेंड कर रहा है उसके हिट लिस्ट में है, करण जौहर की फिल्म है। और ये गुस्सा करण जौहर, ShahRukhKhan, salmankhan, इन सब के उस गैंग के खिलाफ है जिसने पूरे फिल्म उद्योग को हाईजैक कर रखा है। और कहा भी जाता, अब तो जानते ही होंगे कि बॉलीवुड में इन इस गैंग के बिना कुछ नहीं होता है। अगर कोई नया हीरो, निर्देशक कोई अगर एंट्री भी ले लेना तो वो कुछ नहीं कर सकता, उसे इस गैंग के सामने सिर झुकाना भी पड़ता है। उधर रामगोपाल वर्मा करण जौहर को इस बाइकॉट हैशटैग के लिए दोषी मानते हैं, तो करण जौहर भी इसी ट्रेंड के लिए बॉलीवुड के ही कुछ लोगों को दोषी मानते हैं। और इसका असर कितना पड़ा आप समझिए। ये जो PathaanFilm है ना, उसमें भगवा रंग को लेकर कई सारे बातें कही गई। अब देखिए, भगवा रंग तो फिल्म के कई फिल्मों में कई हीरो हीरोइन ने इस्तेमाल किया है, लेकिन ShahRukhKhan की फिल्म में क्यों विरोध हो रहा है, तो उसकी वजह बहुत बड़ी है। और आज इस भगवा रंग पर जो फिल्माए गए दृश्य हैं, इसमें कई सीन को काटने का आदेश दिया जा चुका है। 10 से अधिक शॉट्स को हटाने के लिए कहा जा चुका है और खुद सेंसर बोर्ड ने कहा है। और इस फिल्म को यूए सर्टिफिकेट भी दिया गया है। लेकिन बात सिर्फ इतनी नहीं है। जो लोग सोच रहे हैं कि भगवा रंग में कुछ सीन काट दिया तो फिल्म चल जाएगी, फिर सारे लोग एकदम स्थिर हो जाएंगे, तो बात सिर्फ इतनी नहीं है। वो लोग भूल गए कि ये वही ShahRukhKhan है जिन्होंने एक समय में एंटरटेनमेंट को छोड़ करके इस देश के 130 करोड़ लोगों के सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री मोदी, जो देश ही नहीं पूरी दुनिया में सबसे लोकप्रिय राजनेता है, उनके खिलाफ ऐसा बयान दिया था, उन्हें बदनाम करने का प्रयास किया था। आप भूले नहीं होंगे इस बयान को।
There is There's extreme intolerance. There is. There is. I think there is growing intolerance.
और तभी इन्हीं परिस्थितियों में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसी ShahRukhKhan पर एक बात कही थी, बहुत बड़ी बात कही थी, आप सुन लीजिए।
मुझे लगता है ShahRukhKhan की भाषा में और हाफिज सईद की भाषा में कोई अंतर नहीं है।
तो क्या SunielSetty अप्रत्यक्ष रूप से ShahRukhKhan की तरफ से योगी आदित्यनाथ से माफी मांग रहे थे?
हैशटैग BoycottBollywood आपके कहने से ही ये रुक भी सकता है। आदरणीय प्रणाम, अ, प्रधानमंत्री जी से भी अगर आप ये कहे तो बहुत फर्क पड़ सकता है सर।
लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है, माफी मांगने वाला ना तो खुलकर सामने आकर माफी मांग रहा है और जिससे माफी मांगनी चाहिए उससे भी प्रत्यक्ष रूप से तो माफी मांग ही नहीं रहा है। और यही इस कहानी का क्लाइमेक्स है। साथियों, बॉलीवुड की लीग को अगर आप सही तरीके से समझने का प्रयास करें तो आपको पता चलेगा कि बॉलीवुड में एक के बाद एक स्टार बदलते रहे, संस्कृतियां भी आगे बढ़ती रही, लेकिन एक चीज जो बहुत कॉमन रही वो थी हिंदुत्व का अपमान। और समय गुजरने के साथ मोदी युग के आते ही ये सारे के सारे एक साथ उस पूरे सिस्टम पर टूट पड़े जिसे जनता ने इस सर्वोच्च पद तक पहुंचाया था। और सच्चाई ये भी है कि ये पूरा का पूरा गैंग बॉलीवुड पर कब्जा कर चुका है। आज जब इन्हें नुकसान हो रहा है तो ये गैंग माफी मांग रहा है, लेकिन जनता ने भी ये तय कर लिया है कि जब तक इन सितारों का अहंकार पूरी तरह से चूर चूर ना हो जाए तब तक इसे रुकने नहीं देना है। और ये मैं सोशल मीडिया में इस ट्रेंड को देख करके बता रहा हूं और ये गलत भी नहीं है, क्योंकि ये सितारे समय के साथ सब कुछ बदल देते हैं। इनके लिए तो सिर्फ बस प्रॉफिट कमाना और जनता को बिल्कुल ग्रांटेड लेना है। और इसीलिए आज का माहौल देखकर मैं ये कह सकता हूं कि आम जनता ने बॉलीवुड में आज़ादी की जंग छेड़ दी है और जब तक ये अंजाम तक नहीं पहुंचेगा ये रुकने वाला भी नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।